हेलो दोस्तों, welcome to our channel. दोस्तों, इस वीडियो में ये पाकिस्तानी रिपोर्टर पाकिस्तानी आवाम से राय लेती है कि दो हज़ार चौबीस की इलेक्शन में क्या मोदी जी फिर से थर्ड टाइम इलेक्ट होकर आएंगे और दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार तेईस तक इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात ठीक नहीं हुए, तो क्या दो हज़ार चौबीस में बीजेपी इलेक्ट होने के बाद क्या इंडिया और पाकिस्तान के बीच दोस्ती और टेबल टॉक हो सकती है? तो चलिए देखते हैं इस पर पाकिस्तानियों की क्या राय है। दोस्तों, ये वीडियो है naila pakistani reaction का और इस वीडियो पर डिस्कशन हम वीडियो के एंड में करते हैं।
से बात करेंगे, दुनिया चांद पे जा रही है, ठीक है। हमारे हमसाया मुल्क कनाडा, अमेरिका, बर्तानिया के अंदर इलेक्शन लड़े हैं, पाकिस्तान किधर खड़ा है जी?
अ, पाकिस्तान बेसिकली हमारे यहाँ ज़हन ठीक नहीं है। हमें शुरू से ये ट्रेन किया जाता है कि हम बड़े ही मतलब एक इस्लामी फोबिया का मतलब इसलिए।
जज्बा जज्बा भर देते हैं तालीम की जगह।
हाँ जी, जब हम देखते हैं कि कोई काम करने वाला है, उसको हम मतलब रोक देते हैं, टोक देते हैं कि इस पर कोई एलिगेशन लगा देते हैं। तो हमेशा से इंडिया के साथ, जैसे आप बात कर रहे हो कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात क्यों नहीं बेहतर होते, क्योंकि स्कूलों में हमें ये सिखाया जाता है कि वो एक गैर मज़हब है, वो गैर कौम है, वो हमारे दुश्मन है, तो इसी वजह से हम उनके जैसे तरक्की नहीं कर सकते।
हाँ जी,
अगर इंग्लिश की बात कर ली जाए, अगर यहाँ पे कोई इंग्लिश बोलता है तो उसको मुख्तलिफ टाइटल के साथ बुलाया जाता है, या उसको ये कहता है ये वो एलीट क्लास से है, या इसकी ड्रेसिंग नहीं सही, ये हिंदुओं जैसी ड्रेसिंग है।
मजाक उड़ाया जाता है। हाँ हाँ हाँ,
जब तक हमारी सोच नहीं ना तब्दील होगी, तब तक हम तब्दील नहीं हो सकते।
दोस्ती होनी चाहिए, ये हकीकत है। पाकिस्तान में मुसलमान जितने भी हैं इनसे ज़्यादा तो उधर हैं,
जबरदस्त। हाँ जी, सताईस अट्ठाईस करोड़ है वहां पर,
ठीक है, लेकिन ज़्यादातर मसला जो है इन हुक्मरानों का ही है।
ठीक है। हुक्मरान नहीं चाहते, मतलब अवाम फुल मूड में है, हाँ, कि अच्छे ताल्लुकात हो जाए, ठीक है।
अवाम है, अच्छे ताल्लुकात हों, ठीक है।
पाकिस्तानी अवाम का ये भी कहना है कि जब जब वहां पर जो है मोदी की सरकार आती है तो ताल्लुकात अच्छे नहीं हो सकते। तो क्या हमने कभी खुद कोशिश की है? हम उनकी बात करते हैं, अपनी क्यों नहीं करते?
नहीं, अपनी खुद कोई कोशिश नहीं करता, ठीक है।
सही बात है। हाँ,
जब तक बंदा खुद अपने आप को नहीं ठीक करेगा तो उन, उन्होंने क्या हुक्मरानों को ठीक करना है। अब अभी देख लें जो इलेक्शन आ रहे हैं, इमरान खान को बुरा कह रहे हैं, इमरान खान नवाज शरीफ को बुरा कह रहा है, नवाज शरीफ जरदारी को बुरा कह रहा है, एक दूसरे, हालांकि ये अवाम को दिखावा है, ठीक है, अवाम का कोई नहीं सोच रहा।
एक दूसरे का गिरेबान खींचते रहते हैं। ठीक हो गया, जबरदस्त।
सही बात।
अगर हमारे ताल्लुकात अपने हमसायों से अच्छे हो जाते हैं तो पाकिस्तान को कितने फायदे हो सकते हैं?
पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदे हो गए, जैसे कि गरीब अवाम को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि तजारत जितनी भी होगी दूसरे मुल्कों से चीज़ें लेन देन होगा तो पाकिस्तान में कुछ फ़ायदा होगा गरीब अवाम का, वैसे कोई फ़ायदा नहीं।
जैसे कि जबरदस्त। हाँ, ये आम अवाम है, इनको पता है कि तिजारत, बिजनेस, ट्रेडिंग से मुल्क के हालात बेहतर होंगे। जो हमसे ऊपर बैठे हैं, जो इलेक्ट होके आते हैं, जो बड़े बड़े दावे करते हैं, उन्हें ये फार्मूला क्यों नहीं समझ आ रहा?
उनको तो खुद अपनी है बस, बीमारी हो तो बाहर चले जाएं, हालांकि पाकिस्तान में क्या नहीं है।
हाँ,
गरीब अवाम यहाँ इलाज करवा सकती है, बड़े बड़े हुक्मरान क्यों नहीं।
ठीक,
अब तो हमारे डॉक्टर ज्यादा महंगा इलाज हो तो इंडिया लिख देते हैं, वहां से जाके कराओ।
बस यही वजह है ना, इनकी नाअहली है। अवाम पिस रही है इनकी वजह से, तिजारत नहीं हो रही इनकी वजह से।
ये चेक करें,
हाँ जी, एक हजार, हाँ छह सौ, हाँ
सोलह सौ निन्यानवे, ठीक है, अट्ठावन यूनिट का ये बिल आ रहा है हमें। इन्होंने मुल्क का क्या करना है जिनका अपने आप से फुर्सत नहीं है।
फिफ्टी एट का जी। ये देखिए बिल मैं दिखा दूं कैमरे में, ये देखे जी, ये बिल है जी सत्रह सौ रुपया बिल।
और इसके पीछे आप चले जाएं, ये देखें, ये मैंने एक सौ तो तीन यूनिट जलाए हैं, मुझे पैंतीस सौ रुपया बिल आया है। उससे पीछे जाएं, एक सौ पच्चीस यूनिट जलाए हैं,
एक सौ तीन यूनिट पे ये देखिए पैंतीस सौ चार रुपए बिल है।
पैंतीस सौ, ठीक है।
हाँ जी, एक सौ पच्चीस यूनिट पांच हजार दो सौ सड़सठ रुपए।
और पीछे चले जाएं, एक सौ पच्चीस यूनिट और बिल देखें। ਉਹ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜ ਮਾਰ ਲਵੋ, ਸਾਨੂੰ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ?
सही बात है। इतना इतना बिल,
क्या कमाया हमने? एक एक लाइट जलने का, एक टीवी चलने का हमें ये चार्जेस आ रहा है। उसको भेजो ना जो चोरी करते हैं। यहाँ पे चले जाइए बैंक स्टॉप पे, बिल्लू मेहर नाम का इधर वो इनका लीडर है एक, ठीक है, उसके घर सारी बिजली जलती है चोरी की।
अच्छा,
यहाँ पे हर जगह पे चोरी की बिजली चल रही है। क्या कर रहे हैं?
और भरे अवाम।
मैं सिर्फ एक चीज कहता हूँ, जब तक हमारे महकमे ठीक नहीं ना होंगे हमारा कुछ नहीं हो सकता। महकमे बिक चुके हैं और इसमें गलत भी कुछ नहीं है,
चले हम आज, क्योंकि आपकी बात भी हमने रखी भाई, ये भी अवाम को मसले मसाइल है, इस पे भी काम किया जाए।
है ना।
हमसायों से ताल्लुकात हमारे क्यों नहीं बेहतर हो रहे?
हमसायों से कैसे बेहतर होंगे? हमारे अपने आप से बेहतर नहीं है।
अच्छा,
जो हम इस मुल्क में रहते हैं, क्या मियाँ साहब हो गए या बेनज़ीर हो गए या इमरान खान हो गए, कोई भी पार्टी ले ले, क्या इनके आपस में ताल्लुकात अच्छे हैं?
नहीं, सारा दिन लड़ते रहते हैं टीवी पर।
तो जब ये लड़ते रहते हैं आपस में तो गैरों के साथ ये क्या बात करेंगे, किसके साथ बनाएंगे?
इंडिया के साथ दोस्ती हो सकती है, दो हज़ार चौबीस आने वाला है।
दोस्ती का क्या, जिससे मर्जी कर लो, लेकिन दोस्ती का बेनिफिट लो ना। आपस में पहले दोस्ती करो, पहले खुद को ठीक करो, फिर ही किसी से दोस्ती करेंगे ना।
अच्छा, आपकी ख्वाहिश है कि हमारे सियासतदान आपस में दोस्ती कर लें, वो नहीं होनी।
ये नहीं हो सकेंगे, ये नहीं होनी।
मैं भी कह रही हूँ नहीं होनी।
हाँ, तो ये इसका रिजल्ट यही है कि हम लोग मरेंगे। हकीकत में ये होगा कि हम लोग खुदकुशियों पे मजबूर हो जाएंगे अगर ये नहीं करेंगे।
हो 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 हाँ, तो कर तो रहे हैं, फर्क किसको पड़ना है?
अगर ये, मैं यही तो इन्हें पढ़ना चाहिए ना।
कर तो रहे हैं अखबार के पहले पेज से।
जो लोग आज भी आप देखें, मियाँ साहब वापस आए हैं, पोस्टर लग गए, इमरान खान के लग गए। ये पोस्टर लगाने से कुछ नहीं होना, कुछ करके दिखाने से होना है।
गरीब को चाहिए रोटी कपड़ा और मकान, सतहत्तर सालों से ये नारा नहीं पूरा हुआ।
अब अब हमें ये ये नारा था ना, रोटी कपड़ा मकान, अब ये नहीं है। अब गरीब से रोटी छीन लो, मकान छीन लो, रहने की जगह छीन लो, उसके बच्चे भी नहीं स्कूल जाने चाहिए, इनके बच्चे जाने चाहिए जो पढ़ लिख के दोबारा कुर्सी पे बैठे, गरीब का बच्चा ना ऊपर आए।
अच्छा, तो गरीब मर जाए।
क्या तो मर रहे हैं क्या है हमारे पास? आप बताएं मुझे, ये पाँच हजार रुपया बिल पे किया, दस हजार रुपया किराया दे दिया, पंद्रह हजार पच्चीस हजार से क्या बचा मुझे? दस हजार रुपया।
क्या करूँगा मैं उसका, तो क्या करूँगा?
दस हजार की तो हवा भी नहीं आती यहाँ पे।
दोस्तों, आपने कभी पाकिस्तानियों को इंडिया की तारीफ करते हुए तो देखा नहीं होगा, लेकिन इस वीडियो में ये लोग पाकिस्तान की बुराइयां करते हुए नजर आए हैं। जब ये पाकिस्तानी रिपोर्टर इनसे सवाल करती है तो ये आदमी कहता है कि पाकिस्तानियों के पास सिर्फ पाकिस्तानी जज्बा है और इन्हें स्कूलों से ही पढ़ाया जाता है कि वो एक गैर मजहब है, गैर कौम है, इसलिए इंडिया के और हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं होते हैं और अगर कोई इंग्लिश बोल दे तो उसका मजाक उड़ाया जाता है। दोस्तों, पाकिस्तान में ज्यादातर पाकिस्तानियों का कहना है कि वहाँ के लीडर्स ठीक नहीं है, वहाँ की गवर्नमेंट ही एक दूसरे से लड़ रही है, तो वो देश को क्या ही ठीक करेंगे। फिर यहाँ पे ये दूसरा आदमी अपने घर का बिजली बिल दिखाने लगता है। उसका कहना था कि एक लाइट और एक टीवी का बिल इतना आ रहा है कि कमाई के पैसे सारे इसी में खर्च हो जा रहे हैं और वहाँ पर बिजली की चोरी भी बहुत की जाती है। इस भाई का कहना है कि पाकिस्तान की गरीब आवाम और गरीब होती जा रही है और अमीर आवाम और अमीर होती जा रही है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो ये लोग खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इस पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट कीजिए। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।